मेट्रो की गति पर भागती दिल्ली, जहाँ शिक्षा केवल एक व्यापार बन के रह गई है। लक्ष्मी चंद्र जी और राजेश कुमार शर्मा जी ने अपनी उम्मीदों और साहस की बदौलत एक ऐसा स्कूल बनाया है, जहाँ पढ़ने वाले वे हैं जिनके आशियाने झुग्गियों में हैं और पढ़ाने वाले वे जिनके लिए शिक्षा शिक्षा है, व्यापार नहीं।
Free school under the bridge में अंग्रेज़ी, हिंदी और गणित पढ़ाई जाती है। बरसों की मेहनत के बाद आज यहाँ के 200 से ज़्यादा बच्चे सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में दाखिला पा चुके हैं। आज इन बच्चों की आँखों में सपने भी हैं और हाथों में कलम भी।
जब ये मेट्रो 2006 में बन रहा था, उस समय पर जो है मेट्रो को मैं देखने के लिए आया था। तो वहाँ पर जो है बच्चे जो है बहुत ही क्या नाम है बुरी हालत में मेरे को वहाँ पर नज़र आए, जिनके पास अच्छे कपड़े नहीं थे, डस्ट में खेल रहे थे और किताबें कापी वगैरह का तो नाम निशान नहीं था। उनके माँ बाप से मैंने मिल कर के कहा कि भाई आप यहाँ पर आए हुए हो, क्या आप जो है बच्चों के लिए भी कुछ सोच रहे हो या अपने लिए खाली पैसा कमा करके ले जा करके दे दोगे, वही का नाम है सोच रहे हो। तो कुछ लोगों की भावना ऐसी थी कि हम तो गाँव में जो है हमारे पर कर्जा हो गया है, उस कर्जे को उतारेंगे फिर हम लोग चले जाएँगे। फिर उनसे मैंने कहा कि अगर ऐसी बात है तो कर्जा तो उतर जाएगा लोगों का, लेकिन इन बच्चों का कर्जा तुम नहीं उतार पाओगे।
तीस साल पहले जिस शिक्षा से राजेश जी महरूम रह गए, उनके द्वारा शुरू की गई यही पहल आज 200 से ज़्यादा बच्चों के भविष्य को उड़ान दे रही है। अब सवाल ये है कि यदि भारत का प्रत्येक इंसान इसी प्रकार की सोच रखे तो क्यों नहीं देश तरक्की करेगा? क्यों नहीं वे वापस सोने की चिड़िया कहलाने लगेगा? कैमरामैन ऐश्वर्या के साथ मैं अनुकृति, आईपी कॉलेज न्यूज़।